Hello friends, welcome to our YouTube channel dear Balaji classes Anupam sir. मैं अनुपम सर आपका अपने चैनल Dear Balaji स्वागत करता हूं। क्या आप Class-12 में मैथमेटिक्स लिए हैं? क्या आपको डर लगता है? डरिए मत, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। जितने भी वीडियोस मैं दूंगा हर एक वीडियोस मैं दमदार देने का प्रयास करूंगा। इसके पांच प्रश्न के सॉल्यूशन देखने के बाद आपसे कई ऐसे प्रश्न होंगे जो इसी बेसिस पर, इसी तरीके पर, इसी आधार पर आप अपनी कलम से, अपने माइंड से कर ले जाएंगे, क्योंकि पेपर में ना हम होंगे ना आपके पास किताब होगा, केवल आप होंगे और आपका प्रश्न पत्र होगा। इसलिए अगर वीडियो को शुरू किया है तो ध्यान से वीडियो में बने रहें। आपको वीडियो में लास्ट तक इतनी सारी मैं जानकारियां दूंगा जिससे आपका दिल क्या हो जाएगा, खुश हो जाएगा। चलिए हम शुरू करते हैं। क्या इसके पहले वाला वीडियो आपको अच्छा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करें, ठीक है। अगर आप इसी तरीके के वीडियोज़ पाना चाहते हैं तो प्लीज़ अगर चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे हम अधिक से अधिक वीडियोज़ आपको दे सकें, ठीक है। अगर आप, आपके पास कोई ग्रुप्स हो, स्कूल के, व्हाट्सअप्स के, आपके फ्रेंड्स हो, तो उनके पास ज़रूर एक शेयर कर दें जिससे उन तक भी ये वीडियोस पहुंच जाए, क्योंकि आपका एक सपोर्ट हमारे मनोबल को और अधिक बढ़ाएगा। अच्छा, जितने भी लोग लाइव हैं जरा एक काम कर सकते हैं, आप लोग फटाफट फ्री में जो होता है उसको फटाफट लाइक कर दें और एक कमेंट कर दें। चलिए हम शुरू करते हैं, एक एक क्वेश्चन के एक्सप्लेन को देखते हैं, ठीक है। चलिए हम सबसे पहले यहाँ पर आज मैं खंड दो, मतलब क्या लिखा है, मैंने दो दूसरे पार्ट को लिया है, ठीक है। ध्यान से सुनने का और ध्यान से समझने का आप प्रयास करेंगे, ठीक है। मैंने आपका ले लिया है, समझाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। यहाँ पर हम सेकंड क्वेश्चन की, पहले वाला क्वेश्चन हो गया है, यहाँ पर लिखा है सभी खंड कीजिए, ठीक है। सभी खंड में आपके पास पांच क्वेश्चन है। कितने क्वेश्चन है? पांच क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा है, ठीक है, कितने नंबर का है ये क्वेश्चन? ये क्वेश्चन आपका एक नंबर का है। ये क्वेश्चन आपका कितने नंबर का है? ये क्वेश्चन आपका एक नंबर का है। चलिए ध्यान सुनने का प्रयास करिए। यहाँ पर आपके पास एक नंबर का एक क्वेश्चन है। तो ये जो क्वेश्चन लिखा गया है ये थोड़ा सा गलत लिखा गया है। इसको ऐसे लिखना था, कैसे लिखना था, टेन इनवर्स, ठीक है, और यहाँ पे इसको लिखना था माइनस वन, ठीक है। ये अब आपका हंड्रेड परसेंट राइट हो गया, ठीक है। तो इसी के सॉल्यूशन को करना है, ठीक है। यहाँ पर बोला है का मुख्य मान है, आपसे क्या पूछा है, इसका मुख्य मान पूछा है, आपसे पूछा है मुख्य मान। तो आप इसको बराबर क्या मान सकते हैं, आप लोग क्या मान सकते हैं, इसको थीटा लिख सकते हैं। अच्छा, ये टेन इनवर्स अगर उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, अगर उधर जाएगा तो आपके पास हो जाएगा टेन थीटा बराबर हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा। और आपको बता दें यहाँ पर टेन थीटा बराबर ये जो माइनस वन है वो वैल्यू है आपके पास टेन थ्री पाई बाई फोर की। ये किसकी वैल्यू है, टेन थ्री बाई फोर की। और टेन से टेन हट गया, यहाँ पर थीटा इज इक्वल टू मिल गया अपने पास थ्री पाई बाई फोर। क्या मिल गया यहाँ पर, थ्री पाई बाई फोर। तो आगे चलते हैं, यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट लीजिए, एक स्क्रीनशॉट लीजिए जिससे हम आगे, यहाँ पर आप केवल इतना याद रखिए थीटा बराबर क्या मिला है, थ्री पाई बाई फोर। चलिए स्क्रीनशॉट हो गया होगा सभी का फटाफट। यहाँ पर आया थीटा बराबर क्या, थ्री पाई बाई फोर। चलिए चलिए आगे चलते हैं। थीटा बराबर अपने पास क्या मिला था, थीटा बराबर अपने पास मिला था थ्री पाई बाई क्या मिला था, फोर। आराम से यहाँ आएंगे, यहाँ पर लिखेंगे टेन इनवर्स माइनस वन के स्थान पे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, tan three pi by four. और टेन इनवर्स से टेन कैंसिल हो गया, यहाँ पर आ गया अपना थ्री पाई बाई फोर। एक नंबर का क्वेश्चन था, बस इससे ज़्यादा नहीं लिखना है। तो ये क्वेश्चन कैसा लगा, पसंद आया आपको, मज़ा आया? अगर मज़ा आया तो प्लीज़ लाइक कर दें और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें। पहला क्वेश्चन सबको समझ में आया? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। अगर समझ में आया तो प्लीज़ फटाफट कमेंट करें, अगर नहीं आया है एक बार और आगे करके देख लें, आ जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, सेकेंड नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरे क्वेश्चन की मैं बात करता हूँ, क्वेश्चन नंबर टू। ठीक है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आराम से देखने का प्रयास करिए। यहाँ पर क्या दिया है, दिखाइए कि फलन एफ एक्स, दिखाइए कि फलन एफ एक्स एक बटे एक्स माइनस ए, एक्स बराबर एक पर क्या है, सतत है। एक्स बराबर एक पर क्या है, ये सतत है। चलिए कोई बात नहीं, आपको संतत चेक करना, क्या चेक करना आपको, संतत। थोड़ा सा मैं और जगह लेता हूँ, ठीक है, जिससे पूरा क्वेश्चन समझा सके हम। ठीक है, तो देखिए ध्यान सुनिए, एक एक पॉइंट लगाएंगे, आराम समझिएगा। ऐसा क्वेश्चन जहाँ भी आ जाए, जहाँ भी आपसे सततता के बारे में पूछे, ठीक है, तो आप एक सिस्टम लगाइए। सबसे पहले यहाँ लिखिए आप क्या, आर एच एल लिख ले गए, और आप यहाँ पर लिखिए एल एच एल लिख ले गए। यहाँ पर किस पे पूछा है, x बराबर एक पर पूछा है, तो आप यहाँ पर लिखिए, हमारे पास जगह थोड़ा सा कम है, यहाँ लिखिए x tends to a plus h पे लिखिए इसको, और यहाँ लिखिए x tends to a minus h पे लिखिए। ठीक है, यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं है। आराम से आप यहाँ लिखिए h tends to zero, मतलब यहाँ लगाइए लिमिट लगाइए और लिखिए h tends to zero, यहाँ लिखिए h tends to zero, h tends to क्या हो जाएगा, जीरो, और एक बटे यहाँ पर यक्स है, यक्स के स्थान पे हो जाएगा a plus h, a plus h हो जाएगा, और माइनस यहाँ क्या हो जाएगा a, और यहाँ पर लिखिए limit h tends to zero एक बटे यहाँ हो जाएगा a minus h minus a, ठीक है। इस ए से ये ए कैंसिल और इस वाले ए से ये वाला a cancel, h tends to zero, तो यहाँ एक बटे जीरो, यहाँ आपके पास प्लस इनफाइनाइट हो जाएगा और यहाँ माइनस एक बटे जीरो, यहाँ आपके पास माइनस इनफाइनाइट हो जाएगा। आप लिखेंगे R H L does not equal L H L, ठीक है। अतः यह एक बराबर एक पर, यक्स बराबर ए पर क्या है ये यहाँ पर, ठीक है, सतत है, ठीक है। यहाँ पर एक्स बराबर ए पर क्या है, ये सतत है। एक पे प्लस इनफाइनाइट आया, एक पे क्या आया है, माइनस इनफाइनाइट आया। फिलहाल ये सतत तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर इसको लिखना था क्या है, ये असंतत लिखना था। क्या लिखना था, असतत, क्योंकि एक माइनस इनफाइनाइट आ रहा है, एक क्या आ रहा है, प्लस।
तो इनफाइनाइट आ रहा है।
इस प्रश्न को आप यहाँ पर असंतत कर लीजिए, ये असंतत होगा, ये क्या होगा, असंतत होगा, ठीक है, ये सतत नहीं होगा, क्योंकि एक पे मैंने अभी प्रूफ किया, एक पे माइनस इनफाइनाइट आ रहा है और एक पे क्या आ रहा है, प्लस इनफाइनाइट। और इसी आधार पे आप सारे प्रश्नों को जितने भी संतत असंतत वाले आएंगे, इसी आधार पे आप प्रैक्टिस करिए। चलिए हम शुरू करते हैं। आपका खा तक हो गया, हम आपके गा नंबर क्वेश्चन की मैं बात करता हूँ, ठीक है। खा नंबर क्वेश्चन मैंने बता दिया और मुझे आशा है अगर आपको नहीं दिख पाया है तो उसको रोक करके आप देख लीजिए और एक एक पॉइंट्स को लगाइए, जिससे आपको पूरे पॉइंट्स क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। उसी तरीके से लगाते हैं हम R H L L H L रख करके बगल बगल अपने कोचिंग में भी बच्चों को सिखाते हैं, जिससे आपको आने वाली सभी प्रश्नों में कोई प्रॉब्लम्स ना हो, जिससे आप समझ सकें आर एच एल क्या चीज़ है और एल एच एल क्या चीज़ है। आर एच एल में हमेशा दिए गए लिमिट पर प्लस एच करके लिखते हैं, एल एच एल में हमेशा माइनस करके लिखते हैं। चलिए आगे चलते हैं, खा तक आया आपको, चलिए गा पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर गा की तरफ चलते हैं। गा नंबर क्वेश्चन ध्यान से देखिए, गा नंबर क्वेश्चन, निम्न अवकल समीकरण की घात व कोटि बताइए। मुझे इसका आपको घात भी बताना है और इसकी आपको क्या बतानी है, कोटि बतानी है, ठीक है। सबसे पहले ये जो कोटि, सबसे पहले कोटि निकालो और कोटि की ही घात लिखी जाती है। ऐसा कोई भी रूल नहीं है, मतलब देखे जो सबसे बड़ा घात है वही सबसे बड़ा। ये नाइन टेंथ तक होता है, आप नाइन टेंथ में नहीं है, आप इलेवंथ में भी नहीं है, आप ट्वेल्थ में चले गए। आप कहाँ चले गए हैं, ट्वेल्थ में चले गए। तो हम आपको बताने का प्रयास करें। सबसे पहले इसमें ये देखिए सबसे अधिक बार डिफ्रेंशिएट कौन है, तो यहाँ पर आए ये दो बार है, यहाँ पर आए ये एक बार है। ये क्या है, एक बार। ये जो लगा है ये नहीं, डिफ्रेंशिएट का मतलब होता है डी वाई डी एक्स, या डी वाई डी एक्स मतलब एक बार अवकलन है, D two Y D X two ये दो बार, D three Y D X three. मुझे ये चेक करना है कितनी बार वो डिफ्रेंशिएट है, उसकी पावर को नहीं देखना मुझे, मुझे डिफ्रेंसिएशन देखना है, क्या मेरी बात समझ पाए होंगे। तो यहाँ पर सबसे अधिक बार ये हुआ है और यहाँ पर ये जो डी टू वाई लिखा है इसकी कोटि ये क्या है, दो है, इसकी कोटि क्या है, ये दो है। और इसी कोटि वाले अवकलज पर जो लगा हुआ है तीन, यही इसकी क्या होगी, घात होगी। समझ गए। जब भी आपको घात या कोटि निकालना हुआ तो सबसे पहले आप, ठीक है, हो सकेगा अगर आपका आपका विचार है तो आप एक कमेंट करिए, सभी लोग एक ऊर्जावान कमेंट करिए। आपके लिए हम घात और कोटि पूरा with notes, with point, with example, एक एक एग्जाम्पल, एक एक मतलब किसकी घात परिभाषित है, किसकी घात परिभाषित नहीं है, किसकी कोटि परिभाषित है, किसकी कोटि परिभाषित नहीं है, कौन से क्वेश्चन को किस तरीके से लगाया जाता है घात और कोटि का अगर आप कहिए तो एक स्पेशल वीडियो जिसपे कम से कम आपका 25 से 30 मिनट का होगा और पूरा का पूरा घात घात और कोटि पूरी क्लियर हो जाएगी, एकदम दूध का दूध और पानी का पानी अलग कर देंगे। अगर आपको अच्छा लग रहा हो सेशन तो प्लीज एक कमेंट कर दें। आप पूरे, आप उस वीडियो को देखने के बाद पूरे मॉडल पेपर को उठा करके एक भी क्वेश्चन आपका घात और कोट से बाहर नहीं जाएगा तो नहीं जाएगा। ये मेरा hundred percent, hundred and ten percent क्या है, चैलेंज है। चलिए, तो जो सबसे अधिक बार है इसके जो डिफरेंशिएट हुआ उसकी कोटि 2 होगी और घात 3 होगी। कमेंट करें, ठीक है, कमेंट करेंगे अगर आप लोग तो हम बना देंगे आपको। चलिए आगे चलते हैं, आपके पास गा भी हो गया, गा के बाद हम ले चलते हैं आपके पास खा, क्वेश्चन नंबर खा की तरफ ले चलते हैं, ठीक है। गा के बाद आप घा देखिए आराम से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर घा यहाँ क्या दिया है, बिंदु युग्म, ठीक है, इतने और इतने के बीच की दूरी, ठीक है। तो ये सीधे सीधे चतुर्थांश नहीं है, यहां पर अष्टांश है, यहां पर क्या है, ये अष्टांश है। अच्छा, इसके सॉल्यूशन को कैसे करेंगे आप लोग, चलिए देखिए सॉल्यूशन। ये हो गया एक्स वन, ये हो गया वाई वन और ये हो गया जेड वन, ये हो गया एक्स टू, ये हो गया वाई टू और ये हो गया अपना Z two. X one Y one Z one, X two Y two Z two, इनके बीच की दूरी, इनके बीच की दूरी का सूत्र होता है, ठीक है, आराम से स्मॉल डी बराबर, ठीक है, अंडर रूट होता है X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square plus Z two minus Z two minus Z one का क्या होल स्क्वायर, ये होता है। आराम से फिर से अंडर रूट लगाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे एक्स टू, एक्स टू का स्थान पे एक है और माइनस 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 यहाँ क्या हो जाएगा प्लस वन का whole square plus Y two, Y two का स्थान पे माइनस तीन है और माइनस वाई वन के स्थान कितना है तीन है, यहाँ हो जाएगा इसका होल स्क्वायर हो जाएगा और प्लस हो जाएगा जेड टू, जेड टू का स्थान पे चार और माइनस और यहाँ माइनस चार, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस चार का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, दो एक एक दो, दो दुनाई क्या हो गया चार, तीन तीन छः, छः चौक क्या हो गया छत्तीस हो गया, प्लस चार चार आठ आठ अठाई क्या हो गया चौंसठ हो गया, चौंसठ और छत्तीस सौ हो जाएगा और सौ और चार इसका क्या हो जाएगा अंडर रूट एक सौ चार आएगा। आंसर कितना आएगा अंडर रूट एक सौ चार आ जाएगा। और एक सौ चार को हम लिख सकते हैं आराम से, इसको लिख सकते हैं आप लोग दो अंडर रूट छब्बीस, क्या लिख सकते हैं दो अंडर रूट छब्बीस, क्योंकि छब्बीस चौका, छब्बीस चौका एक सौ चार होता है और चार का वर्गमूल दो हो जाएगा, दो अंडर रूट छब्बीस इकाई, दो अंडर रूट छब्बीस इकाई। तो मुझे आशा है आपको का भी आया, आपको पूरा पूरा खा भी समझ में आया, आपको गा नंबर भी समझ में आया और घा भी समझ में आया। अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। घा नंबर क्वेश्चन हो गया।
क्वेश्चन नंबर अंगा, क्वेश्चन नंबर अंगा, अंगा नंबर क्वेश्चन देखिए। अंगा नंबर क्वेश्चन में थोड़ा सा समय लेंगे, आप लोग समय दीजिए। यहाँ क्या लिखा है, यदि दो पासे फेंके जाए, कितने पासे फेंके जाए, दो पासे फेंके जाए, तो योग, योग मतलब होता है जोड़, उनका योग मतलब उनका सम, योग कितना, आठ आने की प्रायिकता, आठ आने की प्रायिकता। अच्छा सुनिए ध्यान से, एक क्वेश्चन हम बता देंगे तो आप एक ही क्वेश्चन कर पाएंगे, अगर इसके पूरे हम कॉन्सेप्ट को बता देंगे तो आप एक नहीं, अगर कल को पूछ लिया योग छः आने की प्रायिकता, योग दस आने की प्रायिकता, योग बारह आने की प्रायिकता, तो आप लिख सकते हैं, आप क्वेश्चन के आंसर को दे सकते हैं, इसमें आंसर क्या होगा। ठीक है, चलिए, ये नहीं है लक्ष्य मेरा कि केवल आपको यही क्वेश्चन आए, मुझे ये लक्ष्य है कि आपको इनसे रिलेटेड या इससे आने वाले कई क्वेश्चन आपको आ जाए। अभी मैं दो पासे का सिखा रहा हूँ, मैं आपको तीन पासे वाला भी ट्रिक सिखा दूंगा। चलिए डबल पासे की ट्रिक को देखिए। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए क्या लाना है, दो पासा फेंका गया है और आठ योग लाना है। ठीक है, चलिए हम आपको आगे लेकर चलते हैं। ठीक है, इसको ध्यान से देखिए, इसको ध्यान से देख रहे हैं, आपसे क्या पूछा है, आठ योग प्राप्त करना। क्या योग प्राप्त करना है, आठ। अगर हम यहाँ से एक ऐसे पाई खींचे आपके सामने, तो यहाँ तो कोई दिक्कत, एक मिनट प्लीज थोड़ा सा रुके। ठीक है, अगर हम यहाँ से एक पाई खींचे, एक दो तीन चार पाँच, ऐसे करके अगर हम पाई खींचे तो आप देखिए यहाँ पे जहाँ जहाँ मैंने पाई लेकर गया है, जहाँ जहाँ भी मैं पाई लेकर गया हूँ, ठीक है, यहाँ से मैंने पाई लेकर गया है, ठीक है, आराम से मैं पाई लेकर जा रहा हूँ। ठीक है, जरा देखिए, छः दो आठ, पाँच तीन आठ, चार चार आठ, पाँच तीन आठ, छः दो आठ, कै ठो मिला, एक दो तीन चार पाँच, कितना मिला, पाँच। और टोटल कितना है, टोटल कुल एक दो तीन चार पाँच छः, छछवक छत्तीस, पाँच बटे छत्तीस, मतलब संभव स्थितियों की संख्या बराबर पाँच और कुल स्थितियों की संख्या बराबर छछवक छत्तीस। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, दो पासों के अंकों का योग, ठीक है, आठ प्राप्त होने का, तो कुल कितने मिल रहे हैं। ठीक है, अब आप सवाल कैसे लगाएंगे, पाँच बटे छत्तीस यहाँ पता चल गया, आप कैसे लगाएंगे, सवाल में क्या लिखेंगे, लिखेंगे प्रत्येक पासे पर एक से छः तक अंकित है, प्रत्येक पासे पर क्या है, एक से छः तक अंक-, अंकित है, दो पासों को फेंकने पर कुल संभव स्थितियों की संख्या बराबर छत्तीस और उनका योग आठ आने की संभावना छः दो पाँच तीन चार चार तीन पाँच छः दो, इसको लिख लेंगे तो कुल सं-, आने की संभावना आठ योग प्राप्त होने पाँच, तो कुल प्रायिकता बराबर क्या हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, आठ आने की प्रायिकता बराबर पाँच बटे छत्तीस, पाँच बटे क्या हो जाएगा छत्तीस, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। तो पाँच बटे छत्तीस आपका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर। अभी आपसे कल को पूछ ले बारह, तो छः छः बारह केवल कितना आ रहा है, एक आ रहा है, तो एक बटे कितना हो जाएगा छत्तीस। अगर आपसे पूछ ले नौ, तो छः तीन नौ पाँच चार नौ चार पाँच नौ छः तीन नौ, बस यही चार हैं, आप आराम से क्या लिखेंगे, चार बटे क्या लिखेंगे छत्तीस, चार एक नौ चार नौ छत्तीस, एक बटे नौ। आपसे पाँच पूछ ले तो चार एक पाँच तीन दो पाँच तीन दो पाँच चार एक पाँच। तो इस तरीके से आज के बाद आइंदा से आपके पास जो भी पूछा जाएगा, आठ योग नौ योग दस योग ग्यारह योग, अभी ग्यारह आ गया छः पाँच एक, ऐसे ऐसे करते चलिए आप, ठीक है, बारह ग्यारह दस नौ आठ सात छः पाँच चार, ठीक है, और चार क्या तीन चार, और यहाँ मिल जाएगा तीन, इसके बाद क्या मिल जाएगा दो, एक होता ही नहीं क्योंकि एक सिंगल होता ही नहीं, डबल पासा लिया जा रहा है तो वन वन। यहाँ पर सबसे मिनिमम दो होगा और सबसे उच्चतम छः छः क्या होगा, बारह होगा। तो मुझे आशा है आपको यहाँ तक ये पूरा समझ में आया होगा। वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दें, ठीक है। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नहीं बहुत कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ अगर नए हो तो अभी भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम पेपर तक आपको आए एक से एक अधिक से अधिक महत्वपूर्ण प्रश्नों की वीडियो को देंगे जो आपके एग्जाम के लिए क्या हो, बहुत ही महत्वपूर्ण हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video, thank you.